बहुचर्चेत žूटर तारा शृदेव प्रकरण मामला हाईकोट से रक्किबुल औरफ रंजीत कोली को झटका हाईकोट ने खारिच की जमानत याचिका नेचलिया दालत ने सुनाई है उम्रक्याद की सजा तो बहुचर्चेत शूटर तारा शाहदेव प्रकरण मामले में हाई कोट से रक्किमो लुर्फ रंजीत कोली को जटका हाई कोट निखारीच की जमानत याचिका निचली अदालत ने सुनाई है उम्रक्यात की सजा बहुचर्चेत शूटर तारा शाहदेव प्रकरण मामला जिसमें हाई कोट से रक्किमो लुर्फ रंजीत कोली को जटका लगा है हाई कोट ने जमानत याचिका खारिच करती है अब बहुचर्चेत शूटर तारा शाहदेव प्रकरण मामला जिसमें हाई कोट से रक्किमो लुर्फ रंजीत कोली जो है उनको जटका लगा है उनकी जमानत याचिका खारिच कर दी गई है क्या कुछ अधिक जानकारी आ रही है सलेकर जो देखें आपको बताना चाहेंगे कि ये तारा साहदेव प्रकरण मामला जारखन में बेहद कह सकते हैं कि बहुचर्चित रहा था और इसमें तीन आरोपी बनाया गया थे आरोपियों में तामिल रंजीत पोली उर्फ रकिबूल इसकी माँ जो कह सकते हैं कौसल रानी और जो हाई कोड के पूर रेजिटार जो विजलेंस के रेजिटार से मुस्ताफ एहमद वो जो है आरोपी बनाया थे इन तीनों आरोप मेरे आजीबूल ने जो है एक अपहली आचिका दाखिल की थी और इसमें एक हस्तर से याचिका दाखिल करते हुए जमानत की भी मान की थी आलकि हाई कोड़ेंस के उनकी जमानत याचिका खारिज कर दी है और आपको बता दे कि उसे आजीवन करावास की सजा मिली थी यह मामला लगबद 2 जुलाई 2018 से चल रहा है जब आरोप गटित हुआ था सिभ्याई ने वर्स 2015 में केस अपने हाथों मिलिया था और जाज करते हुए ये तमाम चीजे हुई थी आपको बतादे कि तारा साधे और किबूल की 7 जुलाई 2014 को साधी हुई थी इसी के भिछाब में इसी को अधार बनाते हुए कोट में कहा गया कि क्यूकि तारा साधे और रंजीत कोहली जो है वो साधी सुदा है तो उनके उपर जो रेब का मामला नहीं बनता है लेकिन कोट में इसे खारिस कर दिया तो आजीवन करावास की जो सजा है वो परकरार रहेगी, उम्मीद हो कि वो सुप्रीम कोट का रूप करेंगे, अब सुप्रीम कोट से रंजीत कोली को राहत मिलती है नहीं, यह देखने वाली बात होगी, जी. चलिए, बहुत बहुत दाने वादा यूश तमाम जान करेंगें के लिए. लाइक अंड शेर वीडियोस, सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और प्रेस करें बेल आइकोन, निउस लवन भार, सच है तो दिखेगा.